हाई अब्रिवान, वेलकम टू कुकिंग विद बेनजीर, असलाम वालेकुम, दोस्तो हमारे हाँ जबी भी कीमा बनता है, तो उसके नेक्स डे पे कीमा अंडा खोटाला जरूर बनता है, हमारी फैमिली में सब ये बिश को बहुत पसंद करते हैं, तो आईए हम आज उसकी रे हम नरम होने तक दोनों चीजों को पका रहे हैं, प्याज हलकी हलकी गोल्डन हो चुकी है, बस किसी तरह गोल्डन करना है हमें, हम उसमें एक तमाटर राइड कर रहे हैं, छोटा कट करके, थोड़ा नमक, क्लेम लो है, हम तमाटर को गलने तक पकाएंगे, दो से तीन मिनित हमने इस रेसिपी में ओईल यूज किया है, दो तेबल स्पूम, आप चाहें तो गीडी यूज कर सकते हैं, टमाटर गल चुके हैं, हम इसमें कीमा डाल देंगे, ये कीमा तकरीबन पॉना कप होगा, थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे, अच्छी तरह से एक बार मिला अच्छी तरह से मिक्स करने के बार हम इसमें अंडे डाल देंगे, हमने यहाँ पर तीन अंडे यूज किये हैं, थोड़ा और हरा धनिया डाल देंगे, इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करकेस में तीन से चार बार हरा धनिया डालेंगे, इसका फ्लेवर अच्छाएगा, फ भी डाल देंगे, आप तीखा कम खाते हैं, तो इसे ना डालें, थोड़ा सा हमने फ्लेम को बढ़ाया है, बस इसी तरह हम इसे भोटते रहेंगे, क्योंकि इसका नाम खीमा अंडा घोटाला है, तीन से चार मिनिट फ्लेम को हाई करके, हमने तमाम चीजों को अच्छी तरह से पकाया है, खीमा अंडा घोटाला बहुत अच्छी तरह बन गया है, हम इस पर थोड़ा और हरा धनिया डाल देंगे, लेकिन रेसिपी खतम नहीं हुई है, अब आएगी बारी चीज की, जिसे सब पसंद करते हैं, हम इसमें एक स्लाइस चीज डाल देंगे, आप चाहें तो प्रोसेस चीज भी यूज कर सकते हैं, वैसे चीज ऑप्शनल है, आप अगर जाएं तो स्किप भी कर सकते हैं, फ्लेम को लो रखके हलके हलके हाथों से हम इसे मिलाएंगे, तो चीज मेल्ट भी हो जाएगी और इसका फ्लेवर भी अच्छा आजाएगा, हमारा चीजी की मा पांडा गोटाला बिल्कुल पैयार है, हम इस पर थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर स्प्रिंपिल करके इसे सर्फ करेंगे, दोस्तों मेरी आपसे गुजारेश है कि आप मेरे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को भी याद से दबा दें, जब आप इस बेल बटन को दबाएंगे, तो आपको तीम आप्शन मिलेंगे, All, Personalized और None, आपको All पे क्लिक करना है, अगर आप All पे क्लिक नहीं करेंगे, तो आपको मेरे सारे नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे, तो ध्यान रहे, All पे क्लिक करना है